तो सबसे पहले आप सभी मित्रों को नमस्कार और सभी का Study8home official में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे उड़ीसा केंद्रीय विश्वविद्यालय कोरापुट में, यानी कि केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 के तहत स्थापित Central University of Odisha Koraput. दोस्तों यहाँ पर एक नया जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है, नई भर्ती आई है, विभिन्न पोस्टों पर यह भर्ती है। पूरी डिटेल हम जानेंगे कि कितने पदों पर, कौन-कौन से पदों पर भर्ती है, क्या इसकी एज लिमिट है, क्या इसकी फीस है, क्या इसकी सिलेक्शन प्रोसेस है, कंप्लीट इंफॉर्मेशन देखेंगे कौन-कौन से पदों के लिए भर्ती आई है। ड्राइवर के लिए भी इसमें पोस्ट है दोस्तों, मैं बताना चाहूंगा ड्राइवर के भी पद है इसमें। तो सबसे पहले तो ये 20 दिसंबर को नोटिस आया, पहली बात तो आप ये ध्यान दें। दूसरी बात, ये ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है। Applications in the prescribed format are invited from eligible Indian citizens for filling in various non teaching academic positions on direct और डेपुटेशन। दो प्रकार की पोस्टें हैं, तो डायरेक्ट भी है यानी परमानेंट भी है, डेपुटेशन पर भी है। Requirement basis in the Central University of Odisha. Candidates are required to be familiar with rules, यानी कि रूल्स के साथ में आपकी योग्यता होनी चाहिए। Regulations and functioning of the university with basic knowledge of computer applications. Candidates possessing higher qualification and experience than that is prescribed for the post may be preferred. जिस पोस्ट के लिए आप आवेदन करेंगे उसमें आपको यहाँ पर योग्यता, आपके पास में क्वालिफिकेशंस और अनुभव होना चाहिए। Candidates are required to submit their application. Online form जो है आपको इस वेबसाइट के माध्यम से भरना होगा, जो कि आप देख पा रहे हैं C O U sorry C U O N T Samarth dot edu dot in, ठीक है। और इस भर्ती के बारे में आपको जानकारी इस C U O dot A C dot in इस वेबसाइट पे आपको मिलेगी, और जो लगातार कोई अपडेट होगी तो इस वेबसाइट पे आती रहेगी, आप देख सकते हैं। अब भर्ती के बारे में देख लेते हैं। ये है पोस्ट आपका, जैसा कि सिस्टम एनालिसिस है, इसकी एक पोस्ट है, ठीक है। और यहाँ पर आप सैलरी देख पा रहे हैं, हिंदी ऑफिसर है, इंफॉर्मेशन साइंटिस्ट है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार है, मेडिकल ऑफिसर है, प्राइवेट सेक्रेटरी है, सेक्शन ऑफिसर है, हिंदी ट्रांसलेटर है, जूनियर इंजीनियर है, सिविल और इलेक्ट्रिकल दोनों है, असिस्टेंट है और पर्सनल असिस्टेंट है, स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट है, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट है, फार्मासिस्ट की है, टेक्निकल असिस्टेंट की है, सिक्योरिटी इंस्पेक्टर की है, अपर डिवीजन क्लर्क की है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लाइब्रेरी लेबोरेटरी असिस्टेंट है और लाइब्रेरी असिस्टेंट है, Hindi typist, lower division clerk यानी एलडीसी की और ड्राइवर की। यहाँ पर आप देखिए ड्राइवर की जो पोस्ट है यहाँ पर 5 पद है, जनरल के 4 पोस्ट है और एक एसटी का है। कैटेगरी से जो भी फॉर्म भर रहे हैं वो ध्यान दें, चार कैटेगरी सॉरी चार जनरल की यूआर की है और एक कैटेगरी सॉरी एक ही पोस्ट केवल एसटी कैटेगरी में है, ठीक है। कुक भी है और लेबोरेटरी अटेंडेंट है, लाइब्रेरी अटेंडेंट है, मेडिकल अटेंडेंट और ये क्या है ड्रेसर्स, ठीक है, एमटीएस की भी है और किचन अटेंडेंट है, हॉस्टल अटेंडेंट है। और अब बात करता हूं मैं डेपुटेशन की। ऊपर जितनी भी पोस्टें मैंने बताई वो सारी की सारी कौन सी थी, वो डायरेक्ट यानी परमानेंट थी। अब नीचे जो है वो डेपुटेशन वाली है।
इनको भी आप देख सकते हैं थोड़ा सा ध्यान से, मैं आपको दिखा देता हूँ, चार पांच पोस्ट है यहाँ पे। और यहाँ पे बताया गया है कि किस नाम का पूरा नाम क्या दिया गया, जैसे यूआर का अनरिजर्व्ड है, ठीक है, तो ये है। और यहाँ पे मैं अब बात करता हूँ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का, तो हर पोस्ट के लिए अलग से यहाँ पे जो पोस्ट का जो है वो क्वालिफिकेशन दी गई है, कौन कौन सी आपके पास में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। इसी टाइप से मैं डायरेक्टली ड्राइवर की पोस्ट पे और जो भी जितनी भी पोस्ट है सभी पोस्टों की मैं आपको दिखा देता हूँ। और जो ड्राइवर की पोस्ट है हमारी वो बाईस नंबर की है, तो आप इनको सभी को देख लीजिएगा। और इस जो नोटिफिकेशन का जो डायरेक्ट लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और टेलीग्राम चैनल पे और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दूंगा। अगर आपने अभी तक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप जरूर कर लेवें। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बाईस नंबर ड्राइवर आ चुका है भाई। तो यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन दसवीं पास आप होनी चाहिए, आपके पास में एक valid commercial driving licence for light या मीडियम या heavy issued by the competent authority having no adverse endorsement. इस नाम से आप देख पा रहे हैं possession of a valid commercial driving licence for light या मीडियम या हैवी व्हीकल, यानी कि आपके पास में कॉमर्शियल गाड़ी चलाने का लाइसेंस होना चाहिए, वो चाहे लाइट हो, चाहे मीडियम का हो, चाहे हैवी का हो। यानी कि आपको पता है आजकल जो light motor vehicle driving licence होता है वो भी एनटी और टी, एनटी मतलब नॉन ट्रांसपोर्ट का और टी का मतलब ट्रांसपोर्ट के लिए जारी किया जाता है। तो इस टाइप का अगर आपके पास में ट्रांसपोर्टेशन यानी कि कॉमर्शियल है तो आप उसका प्रयोग इसमें दोस्तों कर सकते हैं, ठीक है। आगे है नॉलेज ऑफ मोटर मैकेनिज्म, आपको गाड़ी के मैकेनिज्म के बारे में पता होना चाहिए। एक्सपीरियंस आपको कम से कम पांच साल का होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। और ये केवल और केवल इसमें एलएमवी एचएमवी का नहीं लिखा है, सीधा मतलब है आपके पास में कॉमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस का जो एक्सपीरियंस है वो पांच साल का होना चाहिए। आपकी उम्र not more than thirty two years, यानी बत्तीस साल से उम्र आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ये मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ पे बताई गई है, ये जनरल वालों के लिए, ठीक है। हाँ, तो आगे है लेबोरेटरी का है और का है, सारी मैं आगे जानकारी यहाँ पर बताऊंगा। आप देख पा रहे हैं डेपुटेशन पोस्टों के लिए भी यहाँ पे दिया गया है और पूरा नोटिफिकेशन आपको दिखाता हूँ। जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे है कि आपको किस टाइप से फॉर्म भरना है, क्या इसके जो रूल एंड रेगुलेशंस जो बनाए गए हैं वो सारी चीजें यहाँ पर आपको दिखाई गई है। आप इनको भी थोड़ा सा फॉर्म भरने से पहले आप भर सकते हैं। और लास्ट डेट भी इसकी जल्दी है, उन्नीस जनवरी इसकी लास्ट डेट है। जो भी एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, कैटेगरी का लाभ लेना है तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, वो भी जब आप अप्लाई करेंगे फॉर्म भरते समय आपके पास में वो चीजें सारी होनी चाहिए। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सारे जो डॉक्यूमेंट्स आपको लेने हैं और आगे जो इसके रूल एंड रेगुलेशंस है यहाँ पे दिखाए गए हैं। और मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर दिखाना चाहूंगा, पॉइंट नंबर ये देखिए पंद्रह, कि आप अगर एक से अधिक पोस्ट के लिए आवेदन करने हैं तो आपको separate application for each post along with requisite fees, अलग अलग पदों के लिए अलग अलग फॉर्म आपको भरना पड़ेगा। The selection will be based on written test, trade test, skill test और इंटरव्यू, यानी आपका इंटरव्यू भी होगा, स्किल टेस्ट भी होगा, ड्राइविंग टेस्ट भी होगा और रिटन टेस्ट भी होगा। और दोस्तों यहाँ पर जो ड्राइविंग जो रिटन एग्जाम है इसके बारे में भी अभी यहाँ पर बताया गया है, मैंने पढ़ा था इसको, तो मैं आपको उसके बारे में भी बताना चाहूंगा। वो मुझे थोड़ा सा दिख नहीं रहा, तो हो सकता है नीचे हो, ये देखो ये आ गया। The university shall hold the written and skill test for all group B and C, सभी के लिए करेगा भाई, ठीक है। रिटन टेस्ट में कंप्राइज रीजनिंग एबिलिटी, यानी रीजनिंग आएगी, मैथ आएगी, जनरल नॉलेज आएगा, डोमेन नॉलेज आएगा, एस्टेब्लिशमेंट, ठीक है, यानी आपके जो मतलब domain knowledge of the establishment का मतलब आपकी जो फील्ड है, सब्जेक्ट है, उससे जो रिलेटेड आएगा। और अकाउंट्स है, एग्जामिनेशन है, language proficiency in English and Hindi, ये भी आएगी। इन सभी के बारे में यहाँ पर आपसे जो है प्रश्न है वो पूछे जाएंगे। यहाँ पे बताया गया है कि आपका जो रिटन टेस्ट होगा वो एक तो ऑब्जेक्टिव टाइप पहला पेपर होगा जिसमें सौ प्रश्न आएंगे, और एक डिस्क्रिप्टिव टाइप जो लिखने में के लिए आएगा, आपको हाथ से लिख के, जैसे हम छठी सातवीं आठवीं क्लास में कॉपी में लिखते थे वैसे आपको लिख के, वो भी सौ नंबर का होगा। और इनमें मिनिमम क्वालिफाई मार्क्स भी दिए गए हैं। तो मतलब यह है कि जो तैयारी करेंगे उनके लिए कोई ज्यादा हार्ड नहीं है, है ना, और जो तैयारी नहीं करते हैं उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों मैं बताना देना चाहता हूँ हार्ड है। और आपको यहाँ पर मिनिमम क्राइटेरिया भी है कि आपको कितने नंबर लेके आने जरूरी है। आपका इंटरव्यू होगा कम से कम बीस परसेंट मार्क्स का होगा, तो इसके भी नंबर आपके यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इसमें आप देख पा रहे हैं, यानी कि इसमें लिखा गया है the marks allocated for the interview wherever applicable shall be twenty percent of the total marks and shall be added to the marks scored in paper first and second for the preparation of merit list, यानी मेरिट लिस्ट में भी आपके ये नंबर है वो काम आएंगे, ठीक है। तो ये कुछ जानकारी मैंने आपको बताई। अब आप देख लीजिए, आप ग्रुप सी के लिए ड्राइवर की पोस्ट के लिए तो केवल पांच सौ रुपए हैं, बाकी आप ग्रुप ए के लिए हजार, बी के लिए यहाँ पे सात सौ पचास, इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है। तो ये था इंफॉर्मेशन। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप जो Study8home है इसके साथ जो है जुड़कर तैयारी करना मत भूलिएगा। किसी भी एग्जाम की आप चाहे तैयारी करो, इसके लिए आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं study at home class class X dot C O dot in. इस वेबसाइट पे आप अगर जाते हैं तो आपको यहाँ पर जो है इसका जो ऑफिशियल जो पेज है वो दिखाई दे देगा, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा आपको दिखा देना चाहता हूं। ये देखो, ये ऑफिशियल वेबसाइट है जिसपे आपको मैंने लॉगिन करके दिखाया है। ये आप देख पा रहे हैं study at home dot class X dot C O dot in. किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल आप इसमें जो डेफिनेटली शानदार तैयारी है वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी Driver Exam की तैयारी करने में आपको प्रेफर करना चाहूंगा इस एप्लीकेशन को कि आप इसमें जो है आप जुड़कर तैयारी कर सकते हैं। जहां पे आपको देखने को मिलता है होम पेज पे आप देख पा रहे हैं एचपी HIGH COURT के लिए, ISRO के लिए, नॉर्थन एनसीएल के लिए विभिन्न प्रकार के कोर्स यहाँ पे है। कोर्स में मैं क्लिक करता हूं तो आपके सामने डिटेल्स है, यहाँ पे जो है जानकारी आ जाती है। यूके ट्रिपल सी के लिए, ITBP के लिए स्पेशल कोर्स चल रहा है, combo all in one batch भी यहाँ पे है, एयू कोटा के लिए, HP high court, Punjab and Haryana high court के लिए भी स्पेशल बैच है, ISRO के लिए, एम्स के लिए, जेकेएसएसबी के लिए, सभी प्रकार की कोई भी चाहिए भर्ती हो सभी के लिए यहाँ पर आपको यहाँ पर कोर्स देखने को मिल जाएगा। और आप अगर फ्री कोर्स में पढ़ना चाहें तो भी है, टेस्ट सीरीज पढ़ना चाहें तो भी है, Test series भी आप इस वेबसाइट के ऊपर भी आप आके यहाँ पे जो विजिट कर सकते हैं और बिल्कुल यहाँ से आप स्टडी है वो कर सकते हैं। प्रीवियस पेपर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, करंट अफेयर आपको मिलता है, स्टडी मटेरियल भी आपको मिल जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, बने रहिए Study8home परिवार के साथ में और यूं ही अपनी तैयारी को एक बूस्ट करने के लिए आप Study8home जो प्लेटफॉर्म है इसका सहारा ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी प्रकार की क्वेरी है तो आपको नंबर स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे, इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर है आठ सात छह चार एक आठ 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 चार आठ। तो इस नंबर पे आप किसी भी प्रकार की क्वेरी आप व्हाट्सएप पे या फोन कॉल के माध्यम से भेज सकते हैं। Thank you so much.